नमस्कार दोस्तों, मैं Sonu Lohiya SSC GD mock test series में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। आप जुड़ेंगे मेरे साथ और देखेंगे जो आज का मॉक टेस्ट है, तो आप सभी मेरे साथ मिल करके उसे हल करने का प्रयास करेंगे। तो देखेंगे जो आज का मॉक टेस्ट है उसका प्रथम क्वेश्चन आपके सामने है और प्रथम क्वेश्चन में आप देख रहे हैं कि निम्नलिखित में से किसकी रचना हरिसेन के द्वारा की गई थी। तो आपको बताना है, हरिसेन के बारे में आपका पूछा है कि इसमें जो हरिसेन है, हरिसेन के द्वारा कौन सा आपका अभिलेख लिखा गया है। तो ऑप्शन में आपके गौतम बलश्री का आपका नासिक अभिलेख है, या समुद्रगुप्त का प्रयाग स्तंभ अभिलेख है, या विजयसेन का आपका देवपाड़ा प्रशस्ति है, या खारवेल का हाथी गुम्फा अभिलेख है। तो आपको बताना है कमेंट करके कि हरिसेन ने इनमें से किसकी रचना की थी। बताएंगे सभी, कमेंट करके बताएंगे हरिसेन जी। तो हरिसेन सब जानते हैं, हरिसेन किसका दरबारी कवि था? हरिसेन था आपका समुद्रगुप्त का दरबारी कवि। किसका दरबारी कवि था हरिसेन? किसका दरबारी कवि था आपका? समुद्रगुप्त का। आपने पढ़ा है समुद्रगुप्त का दरबारी कवि कौन था? हरिसेन। तो आपने पढ़ा होगा कौन सा अभिलेख है? प्रयाग स्तंभ अभिलेख। कौन सा अभिलेख है? प्रयाग स्तंभ अभिलेख। तो प्रयाग स्तंभ अभिलेख आप पढ़ते हैं, प्रयाग स्तंभ अभिलेख के रचनाकार कौन है? तो इसे आप याद रखेंगे हरिसेन। कौन है? हरिसेन। तो हरिसेन ने प्रयाग स्तंभ अभिलेख की रचना की थी। किसके शासनकाल में की थी? समुद्रगुप्त के शासनकाल में। यहाँ से एक और क्वेश्चन याद रखेंगे, प्रयाग स्तंभ अभिलेख आपसे पूछा जाएगा, प्रयाग स्तंभ अभिलेख कहाँ पर है? तो प्रयाग स्तंभ अभिलेख आप याद रखेंगे कहाँ पर है? प्रयागराज में। कहाँ पर है? प्रयागराज, या आप इलाहाबाद कह सकते हैं। तो यहाँ पर स्थित है, याद रखेंगे। प्रयाग अभि जो प्रयाग स्तंभ अभिलेख है कहाँ पर स्थित है? प्रयागराज में। आपसे पूछा जाएगा प्रयाग स्तंभ अभिलेख, तो प्रयाग स्तंभ अभिलेख पर किस मुगल शासक का भी वर्णन आपका मिलता है? तो आप बताएंगे प्रयाग स्तंभ अभिलेख पर किस मुगल शासक का विवरण मिलता है। तो उसमें ऑप्शन मिलेंगे जैसे अकबर, हुमायूं, जहांगीर, शाहजहां। आपको बताएं इनमें से किसका विवरण मिलता है। तो आपको याद रखेंगे जो जहांगीर है, कौन है? जहांगीर। जहांगीर का जो विवरण है वो इस अभिलेख पर आपका मिलता है। किसका विवरण मिलता है? जहांगीर का। क्लियर हो गया। तो इसे याद रखेंगे, प्रयाग स्तंभ अभिलेख हरिसेन ने आपने लिखा है और कहां पर है? प्रयागराज में। और इस पे किस मुगल शासक का भी विवरण मिलता है? जहांगीर का भी विवरण मिलता है। क्लियर हो गया। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, हाथी गुम्फा अभिलेख के रचनाकार कौन है? आपके पढ़ा होगा कलिंगराज खारवेल, देवपाड़ा, इसके कौन है? आपके बंगाल का शासक है विजय सेन। क्लियर हो गया। बंगाल का शासक कौन है? विजय सेन। नासिक अभिलेख आप पढ़ते ही कौन है? गौतम बलश्री, पढ़ा होगा आपने। आपसे पूछा जाएगा तिथि रहित अभिलेख कौन सा है? तिथि रहित अभिलेख जिसमें कोई तिथि अंकित नहीं है, तो तिथि रहित अभिलेख कौन है? तिथि रहित अभिलेख है हाथी गुम्फा अभिलेख। और आपसे पूछा जाएगा ऐसा कौन सा अभिलेख है जिसमें सती प्रथा का साक्ष्य मिलता है? ऐसा अभिलेख कौन सा है? एरण अभिलेख। एरण अभिलेख आपसे पूछा जाए, एरण अभिलेख के रचनाकार कौन है? एरण अभिलेख के रचनाकार कौन? भानुगुप्त। कौन है जी? भानुगुप्त। और एरण अभिलेख कहाँ पर स्थित है? ये स्थित है आपका मध्य प्रदेश में। कहाँ पर है?
मध्य प्रदेश। क्लियर हो गया? एरन अभिलेख कहाँ पर आपका? मध्य प्रदेश। क्लियर हो गया सभी का? एरन अभिलेख कहाँ पर है? मध्य प्रदेश में। क्लियर हुआ सभी का? देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन आगे। देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस युद्ध से भारत में ब्रिटिश राज की आपकी औपचारिक नींव पड़ी थी? तो आपको बताना है कमेंट करके कि ऐसा कौन सा युद्ध है जिसमें ब्रिटिश राज की भारत में नींव पड़ी। तो पानीपत का तीसरा युद्ध है, प्लासी का युद्ध है, बक्सर का युद्ध है, अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह है। बताएँगे सभी कमेंट करके बताएँगे कि अंग्रेजों के द्वारा भारत में नींव किस युद्ध के बाद मानी जाती है, आप बताएँगे कमेंट करके सभी। तो इसमें आपका कौन सा है, इसका आंसर कौन सा होगा? इसका आंसर होगा आपका कौन सा? प्लासी का युद्ध। कौन सा युद्ध होगा आपका? प्लासी का युद्ध। तो आप पढ़ते हैं प्लासी का युद्ध कब हुआ था? प्लासी का युद्ध हुआ था आपका तेईस जून सत्रह सौ सत्तावन। कब हुआ था? तेईस जून सत्रह सौ सत्तावन को हुआ। और इसमें आपने पढ़ा होगा बंगाल का नवाब कौन था? सिराजुद्दौला। बंगाल का नवाब कौन था आपका? सिराज उद दौला। कौन था बंगाल का नवाब? सिराजुद्दौला। तो सिराजुद्दौला आपने पढ़ा होगा, इसको किसने पराजित कर दिया? जो अंग्रेज गवर्नर था, इसका नाम क्या था? रॉबर्ट क्लाइव। क्या नाम था? रॉबर्ट क्लाइव। तो रॉबर्ट क्लाइव ने इसको पराजित कर दिया क्योंकि इसका सेनापति कौन था? इसका सेनापति था मीर जाफर। तो मीर जाफर के धोखा देने के कारण सिराजुद्दौला आपका हार गया था। तो इसमें इस युद्ध के बाद में अंग्रेजों के द्वारा भारत के में आपकी नींव नींव स्थापित करने के लिए प्रमुख युद्ध इसे माना जाता है प्लासी का युद्ध आपका तेईस जून सत्रह सौ सत्तावन। क्लियर हो गया। उसके बाद आप पढ़ते हैं बक्सर का युद्ध कब हुआ है? बक्सर का युद्ध आपने पढ़ाई है, ये कब हुआ है? बाईस अक्टूबर सत्रह सौ चौसठ। बाईस अक्टूबर सत्रह सौ चौसठ में हुआ। और इसमें आपने पढ़ा होगा कि हेक्टर मुनरो कौन था? अंग्रेज governor Hector Munro. Hector Munro ने तीन शासकों को पराजित किया। कौन कौन था? एक तो आपने पढ़ा होगा अवध का नवाब कौन था? अवध का नवाब कौन था इसमें? सुजा उद्दौला। अवध का नवाब कौन था? सुजा उद्दौला। तो इसको पराजित किया। और आपसे पूछा जाएगा मुगल सम्राट कौन था? मुगल सम्राट था शाह आलम सेकंड। मुगल सम्राट कौन था? शाह आलम सेकंड। और बंगाल का नवाब कौन था? बंगाल का नवाब था मीर कासिम। कौन था बंगाल का नवाब? मीर कासिम। इन तीनों को पराजित कर दिया। कौन से युद्ध में? बक्सर के युद्ध में। इस युद्ध के बाद फिर वास्तव में किसकी सत्ता स्थापित हो जाती है? अंग्रेजों की। अठारह सत्तावन का विद्रोह आपने पढ़ाई है। चौंतीसवें रेजिमेंट का सिपाही कौन था? मंगल पांडे। तो मंगल पांडे के द्वारा आपका कहाँ से किया गया था? बैरकपुर से। कहाँ से किया गया? बैरकपुर से। बैरकपुर कहाँ पड़ता है? बैरकपुर पड़ता आपका पश्चिम बंगाल में। कहाँ पड़ता आपका? पश्चिम बंगाल में। और पानीपत का तीसरा युद्ध आपने पढ़ा है, अहमद शाह अब्दाली। कौन है व्यक्ति? अहमद शाह अब्दाली। अहमद शाह अब्दाली ने किसको हराया? अहमद शाह अब्दाली ने किसको हरा दिया? मराठों को हराया। अहमद शाह अब्दाली ने किसको हराया? मराठों को इसमें हरा दिया। अहमद शाह अब्दाली जीत गया। और ये युद्ध कब हुआ था? सत्रह सौ इकसठ में। कब हुआ? सत्रह सौ इकसठ। क्लियर हो गया जी। आगे बढ़ते हैं। तो इसका आंसर क्या था आपका? प्लासी का युद्ध तेईस जून सत्रह सौ सत्तावन। जी आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, दक्षिण भारत में कहाँ ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने सोलह में व्यापार चौकी या ट्रेडिंग पोस्ट का निर्माण किया था? बताएँगे सभी कमेंट करके। तो इसमें आपका कुडलोर है, मद्रास पट्टनम है या काला हस्ती है, कालवार है? बताएँ सभी कमेंट करके बताएँगे। कहाँ पे ट्रेडिंग पोस्ट का निर्माण किया था? बताएँगे सभी। जी तो आपको बताना है इसका आंसर क्या होगा। इसका आंसर आपका मद्रास पट्टनम। क्या है आपका आंसर? मद्रास पट्टनम। जबकि अगर आपसे पूछा जाएगा अंग्रेजों के द्वारा, क्या है अंग्रेजों के द्वारा भारत में पहली व्यापारिक कोठी कहाँ पर, तो अंग्रेज आपके सूरत, तो याद रखेंगे अंग्रेजों के द्वारा भारत में पहली व्यापारिक कोठी कहाँ पे स्थापित की गई? सूरत। और सूरत कहाँ पड़ता? आपका गुजरात में पड़ता है। तो इसे भी याद रखेंगे, अंग्रेजों के द्वारा प्रथम व्यापारिक कोठी कहाँ पे खोली गई थी आपकी? सूरत, गुजरात। लेकिन ट्रेडिंग पोस्ट अगर आपसे पूछ रहा है प्रश्न के अनुसार तो इसका आंसर क्या होगा? मद्रास पट्टनम। क्या होगा? मद्रास पट्टनम। आपसे पूछा भारत आने वाला प्रथम अंग्रेज कौन था, तो इसका भी नाम याद रखेंगे। इसका नाम क्या था? कैप्टन हॉकिंस। क्या नाम था आपका? कैप्टन हॉकिंस। इसे याद रखेंगे, कौन था आपका? कैप्टन हॉकिंस। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी धातु शीतल जल में तैरती है? मैग्नीशियम, पोटेशियम, कैल्शियम या ताम? आपको बताना है नींद में से ऐसी कौन सी धातु है जो शीतल जल में आपकी तैरती है। बताएँगे सभी कमेंट करके बताएँगे ऐसी कौन सी धातु है। तो इसमें कौन सी धातु है? इसमें आपकी कौन सी है? पोटेशियम। क्या है आपका? पोटेशियम। क्योंकि पोटेशियम का जो आपका घनत्व है वो जल के घनत्व से आपका क्या होता है? कम होता है। तो इसी के अनुसार कौन सी धातु हो जाएगी आपकी? पोटेशियम। क्या हो जाएगी आपकी? पोटेशियम। क्लियर हो गया जी। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नींद में से कौन सा हार्मोन स्तनधारियों में हृदय स्पंदन की क्रिया को आपका प्रभावित करता है? तो आपको बताएँगे कि वृद्धि करता है, तो इंसुलिन है, मेलाटोनिन है, थायरोक्सिन है, एड्रीनेलिन है। आप बताएँगे सभी कमेंट करके बताएँ कौन सा ऐसा हार्मोन्स है जो हृदय स्पंदन में आपका वृद्धि करता है। ठीक है, बताएँ सभी कमेंट करके बताएँगे। तो ऐसा कौन सा हार्मोन है? इंसुलिन है, मेलाटोनिन है, थायरोक्सिन है, एड्रीनेलिन है। तो ऐसा हार्मोन कौन सा आपका? एड्रीनेलिन। एड्रीनेलिन हार्मोन कौन सी ग्रंथि से निकलता है? ये निकलता है आपका अधिवृक्क ग्रंथि, या आप इंग्लिश में बोलते हैं एड्रीनल ग्लैंड। ठीक है, इंग्लिश में क्या बोल देंगे? इंग्लिश में बोल देंगे एड्रीनल ग्लैंड। क्या बोल देंगे? एड्रीनल, एड्रीनल ग्लैंड से आपका निकलता है। कौन सा आपका हार्मोन है? एड्रीनेलिन हार्मोन अधिवृक्क ग्रंथि से निकलता है। अधिवृक्क ग्रंथि आप पढ़ते हैं जो किडनी के ऊपर टोपीनुमा संरचना में आपकी होती है, कौन सी ग्रंथि? अधिवृक्क ग्रंथि। आपसे क्वेश्चन आता है कि फाइट एंड फ्लाइट क्या है आपका? Fight and flight. Fight and flight जो हार्मोन है वो कौन सी ग्रंथि से निकलते हैं? तो वो निकलते हैं आपके अधिवृक्क ग्रंथि से, या ऐसे हिंदी में पूछा जाए लड़ो या उड़ो, क्या है? लड़ो या उड़ो हार्मोन्स कौन सी ग्रंथि से निकलते हैं? तो याद रखेंगे अधिवृक्क ग्रंथि। कौन सी ग्रंथि आपकी? अधिवृक्क ग्रंथि। थायरोक्सिन हार्मोन्स कौन सी ग्रंथि से निकलता है? तो ये निकलता है आपका थायराइड ग्रंथि से, जो गले में होती है। मेलाटोनिन आप जानते हैं, ठीक है, मेलाटोनिन आपका त्वचा के लिए प्रभावित होता है। और इंसुलिन हार्मोन्स आप पढ़ते हैं, ये कौन सी ग्रंथि से निकलता है? अग्नाशय ग्रंथि से। कौन सी ग्रंथि से निकलता है? अग्नाशय ग्रंथि से। इंसुलिन की कमी से हमारे शरीर में कौन सा रोग हो जाता है? तो आप याद रखेंगे शुगर या मधुमेह, शुगर या मधुमेह। इंसुलिन के टीके की खोज किसने की थी? बेंटिंग एवं बेस्ट। क्लियर हो गया। तो आप तो याद रखेंगे हृदय स्पंदन के लिए, हृदय स्पंदन में वृद्धि के लिए कौन सा हार्मोन्स आपका जिम्मेदार है? एड्रीनेलिन। कौन सा है? एड्रीनेलिन। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, मानव आंत में वसा का पाचन किसके द्वारा किया जाता है? ट्रिप्सिन, पित्त और लाइपेज, पित्त और एमिलेज, पित्त और पेप्सिन। बताएंगे सभी में जी। मानव में वसा का पाचन, फैट का जो पाचन है वो कौन करता है? तो इसमें कौन करता है? आपका लाइपेज प्रमुख रूप से होता है। कौन होता है आपका? लाइपेज प्रमुख रूप से होता है। तो लाइपेज आपने पढ़ा होगा, जो वसा होती है, ठीक है, वसा, वसा को किसमें तोड़ देता है? वसीय अम्ल में तोड़ देता है। किसमें तोड़ देता है आपका? वसीय अम्ल में तोड़ देता है। तो इसके लिए कौन सा आपका हार्मोन जिम्मेदार होता है? लाइपेज। कौन जिम्मेदार होता है आपका? लाइपेज। क्लियर हो गया, कौन जिम्मेदार है आपका? लाइपेज। नेक्स्ट है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, वायु में चांदी की सीट द्वारा दिया शिल्प कृत्य किसको आपका कि दिया शिल्प कृत्य किसके बनने से मलिन हो जाती है? तो आपको बताना है कि जो आपकी वायु में अगर चांदी की सीट को छोड़ दिया जाए तो आपका किसके कारण, किसके कारण आपकी मलिन हो जाती है, गंदी हो जाती है। तो आपको बताना है कमेंट करके, बताएंगे सभी कमेंट करके बताएंगे किसके कारण आपकी गंदी हो जाती है। तो आपको याद रखना है ये किसके कारण गंदी हो जाती है, तो ये हो जाती है सिल्वर सल्फाइड। किसके कारण गंदी हो जाती है आपकी? सिल्वर सल्फाइड के कारण आपकी गंदी हो जाती है। किसके कारण? सिल्वर सल्फाइड के कारण आपकी गंदी हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन आगे देखेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जी। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है, कांस्य किसकी मिश्र धातु है? कांस्य, तो कांसा बताना है, कांसा किसकी मिश्र धातु है? कॉपर और जस्ता है, कॉपर और टिन है, जिंक और मैग्नीशियम है, लोहा और आपका कॉपर है। बताएं इसमें कमेंट करके कांस्य किसकी मिश्र धातु है जी। Option, option B, option B में क्या है? कॉपर और आपका टिन। क्या है? कॉपर और टिन। सी यू क्या है? कॉपर। एस एन क्या है आपका? टिन। तो कॉपर और टिन, कॉपर और टिन, कॉपर प्लस टिन मिलकर के आपका क्या बनाते हैं? ये बनाते हैं आपका कांसा। क्या बनाते हैं? कॉपर प्लस टिन मिलकर के ये क्या बनाते हैं आपका कांसा।
आपसे पूछा जाएगा कॉपर और जस्ता, ठीक है, कॉपर और जस्ता, तो इनसे क्या बनता है? कॉपर और जस्ता। कॉपर और जस्ता से क्या बनेगा? कॉपर प्लस जस्ता, तो ये मिलकर के क्या बनाएंगे? ये बनाएंगे आपका पीतल। क्या बनाएंगे आपका? पीतल। तो पीतल अगर आपसे पूछ रहा है तो तांबा या जस्ता, ठीक है, या कॉपर बोल देंगे आप, कॉपर प्लस जस्ता। और कांसा क्या है? कॉपर प्लस टिन। क्या है? कॉपर प्लस टिन। क्लियर हो गया, copper plus tin. Next question है, मधुमक्खी का डंक एक अम्ल छोड़ता है जिसके कारण जिसके कारण दर्द और जलन होती है, तो छोड़ने वाला जो आपका अम्ल है कौन सा है? तो छोड़ने जाने वाला आपका अम्ल कौन सा है? टार्टरिक अम्ल है, सिट्रिक अम्ल है, एथेनोइक अम्ल है या मेथेनोइक अम्ल है? आप बताएंगे इनमें से कौन सा आपका अम्ल है जिसे आपका चींटी छोड़ती है। तो चींटी आपका जो छोड़ती है वो कौन सा अम्ल है? वो है आपका मेथेनोइक अम्ल। कौन सा अम्ल है आपका? मेथेनोइक अम्ल। इसी को हम क्या भी बोल देते हैं, इसे फॉर्मिक एसिड या फॉर्मिक अम्ल भी बोल देते हैं। क्या बोल देते हैं? फॉर्मिक एसिड या फॉर्मिक अम्ल भी इसको बोल देते हैं। क्लियर हो गया, कौन सा अम्ल बोल देते हैं? फॉर्मिक अम्ल भी बोल देते हैं। ठीक है, आपसे पूछा जाएगा, आपसे पूछा जाएगा जो इमली होती है, क्या है इमली? इमली में कौन सा अम्ल होता है? इमली में, इमली में होता है आपका कौन सा? टार्टरिक अम्ल। कौन सा होता है इमली में? अंगूर में आपसे पूछे अंगूर में कौन सा अम्ल होता है? अंगूर में भी कौन सा अम्ल होता है? टार्टरिक अम्ल। आपसे पूछेगा नींबू में कौन सा होता है जी? नींबू में, नींबू में पूछे तो आपका कौन सा होता है? सिट्रिक अम्ल। नींबू में कौन सा होता है आपका? सिट्रिक अम्ल। नींबू में कौन सा आपका? सिट्रिक अम्ल। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है जी? नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसके प्रयोग से तरल वनस्पति तेलों को ठोस मार्जिन के रूप में आपका रूपांतरित किया जाता है? तो कृत्रिम आप बताएंगे किसके प्रयोग से तरल वनस्पति तेलों को ठोस कृत्रिम मक्खन या मार्जिन के रूप में रूपांतरित किया जाता है? Hydrogen gas, chlorine gas, carbon dioxide gas या ऑक्सीजन गैस? बताएंगे सभी, कमेंट करके बताएंगे। तो ऐसी कौन सी गैस होती है? ऐसी गैस होती है आपकी हाइड्रोजन गैस। कौन सी गैस होती है आपकी? हाइड्रोजन गैस। क्लियर हो गया। और ये जो आपकी क्रिया होती है इसे क्या बोलते हैं? हाइड्रोजनीकरण। क्या बोलते हैं? हाइड्रोजनीकरण। इस क्रिया को क्या बोलते हैं? हाइड्रोजनेशन या क्या बोल देते हो आप? हाइड्रोजनीकरण। क्या बोल देते हैं? हाइड्रोजनीकरण। क्लियर याद रखेंगे, क्या बोलते हैं? हाइड्रोजनीकरण। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट, किस अधिनियम के माध्यम से भारत में मंत्रिमंडल प्रणाली की शुरुआत की गई थी? तो आपको बताना है किस अधिनियम के माध्यम से भारत मंत्रिमंडल प्रणाली की शुरुआत की गई। तो 1813, 1833, 1850 या 1861।
तो आपको बताना है कौन सा अधिनियम है जिसके माध्यम से भारत मंत्रिमंडल प्रणाली की शुरुआत की गई, बताएँगे सभी। तो इसमें कौन सा आपका जी ऑप्शन डी, ऑप्शन डी में क्या है? ऑप्शन डी है अठारह सौ इकसठ। तो अठारह सौ इकसठ एक्ट के माध्यम से भारत में किस प्रणाली की शुरुआत हुई? मंत्रिमंडल प्रणाली। कौन सी प्रणाली की शुरुआत हुई? मंत्रिमंडल प्रणाली। आपसे पूछा जाएगा किस एक्ट के माध्यम से ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के जो व्यापार करने का आपका एक अधिकार पत्र था वो 20 वर्षों के लिए बढ़ा दिया गया। तो 20 वर्षों के लिए जो आपका बढ़ाया था तो वो कौन सा एक्ट है? तो आप याद रखेंगे 20 वर्षों के लिए आपका किसके माध्यम से बढ़ाया गया? 20 वर्षों के लिए 1813। और आपसे पूछा जाए समाप्त किस में कर दिया गया कि एक अधिकार जो है वो समाप्त कर दिया गया, तो कौन सा एक्ट है? 1833। और जो बंगाल का गवर्नर जनरल पद था उसे क्या बना दिया गया? भारत का गवर्नर जनरल, भारत का गवर्नर जनरल। तो भारत गवर्नर जनरल 1833 एक्ट में, और इसके तहत भारत का प्रथम गवर्नर जनरल कौन बना? लॉर्ड विलियम बेंटिक। कौन बना था भारत का प्रथम governor general? Lord William Bentinck. Clear हो गया, लॉर्ड विलियम बेंटिक। जी आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान का हिंदी संस्करण किस व्यक्ति ने लिखा था? तो भीमराव अंबेडकर, राम मनोहर सिन्हा, बसंत कृष्ण वैद्य, प्रेम बिहारी नारायण। इनमें से आपको बताना है हिंदी संस्करण किसने लिखा था। तो हिंदी संस्करण का जो आपका सुलेखन है वो किसने किया था? भारतीय संविधान। अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है भारतीय संविधान, तो इसमें चार पांच क्वेश्चन आपके महत्वपूर्ण। भारतीय संविधान को बनाने का कार्य वो कौन सी कमेटी ने किया था? कमेटी कौन सी थी आपकी? प्रारूप कमेटी। कौन सी कमेटी थी? प्रारूप कमेटी। और प्रारूप कमेटी के अध्यक्ष कौन थे? भीमराव अंबेडकर। अध्यक्ष कौन थे? भीमराव अंबेडकर, ये इसके अध्यक्ष थे, याद रखेंगे। प्रारूप कमेटी में कुल सदस्यों की संख्या कितनी थी आपकी? सात। कितने सदस्य थे आपके? सात। तो इनके द्वारा बनाया गया। अब इसमें सदस्य कौन कौन थे? तो सदस्य आप याद रखेंगे कौन कौन सदस्य हैं, तो सदस्य आप याद रखेंगे सदस्य कौन कौन है, ठीक है। तो सदस्य आपको याद रखने कौन कौन सदस्य हैं। एक तो थे गोपाल स्वामी आयंगर। कौन है? गोपाल स्वामी आयंगर। एक तो आपके ये सदस्य थे गोपाल स्वामी आयंगर, क्लियर हो गया। उसके बाद याद रखेंगे अल्लादा अल्लादी कृष्णा स्वामी अय्यर। क्या है? अल्लादी कृष्णा स्वामी अय्यर, ये आपके सदस्य थे, इसमें इनको याद रखेंगे सभी को क्वेश्चन बन जाते हैं। और कौन थे आपके? मोहम्मद सादुल्ला। कौन थे जी? मोहम्मद सादुल्ला। कौन थे? मोहम्मद सादुल्ला। नेक्स्ट, उसके बाद याद रखेंगे कौन थे, तो इसमें याद रखेंगे बी एल मित्र। कौन थे आपके? बी एल मित्र। कौन थे आपके? बी एल मित्र, ठीक है। उसके बाद याद रखेंगे के एम मुंशी, के एम मुंशी, ये याद रखेंगे के एम मुंशी। और कौन थे आपके? एक याद रखेंगे डीपी खेतान। कौन थे? डीपी खेतान। तो ये आपके छह अन्य सदस्य थे। कौन थे आपके? छह अन्य सदस्य थे। फिर आपसे पूछा जाता ऐसा कौन सा सदस्य था जो आपका अपने आप इससे हट गया तो ऐसा सदस्य कौन था आपका? बी एल मित्र, जो स्वास्थ्य कारणों से हट गया था। और ऐसा कौन सा सदस्य था जिसकी मृत्यु हो गई थी? तो मृत्यु किसकी हो गई थी? डीपी खेतान। किसकी मृत्यु हो गई? डीपी खेतान। जी, क्लियर हो गया। तो ये प्रारूप समिति का आपका क्लियर हुआ। उसके बाद आपको याद रखना है इसमें क्वेश्चन आप याद रखेंगे कि भारतीय संविधान को लिखने का कार्य, तो इसमें आप याद रखेंगे अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है भारतीय संविधान को लिखने का कार्य, लिखने का कार्य, तो लिखा किसने था आपका? राम मनो, लिखने का जो आपका कार्य वो किसने किया? प्रेम बिहारी नारायण। भारतीय संविधान का लिखने का कार्य किसने किया? प्रेम बिहारी नारायण। किसने किया था? प्रेम बिहारी नारायण ने भारतीय संविधान को लिखने का कार्य किया। जो हिंदी संस्करण है, हिंदी संस्करण, ठीक है, अंग्रेजी संस्करण किसने लिख लिया? प्रेम बिहारी नारायण। लेकिन हिंदी संस्करण आपसे पूछ रहा है, हिंदी संस्करण, तो इसमें आप याद रखेंगे इस व्यक्ति का नाम क्या है? बसंत कृष्ण वैद। क्या नाम है? बसंत कृष्ण वैद ने आपका हिंदी संस्करण आपका तैयार किया था। अब क्वेश्चन है भारतीय संविधान को सजाने का कार्य, जो उस पर आपका चित्रीकरण का कार्य है, सजाने का कार्य, सजाने का अगर आपसे पूछ रहा है सजाने का कार्य किसने किया, तो इसमें आप याद रखेंगे नंदलाल बोस। किसने किया था जी? नंदलाल बोस ने सजाने का कार्य किया। लेकिन आपसे पूछा जाए प्रस्तावना को सजाने का कार्य, प्रस्तावना को किसको? प्रस्तावना को सजाने का कार्य, तो प्रस्तावना को आप याद रखेंगे राम मनोहर सिन्हा। राम मनोहर सिन्हा ने आपका सजाने का कार्य किसको किया? प्रस्तावना को सजाने का कार्य किसने किया? राम मनोहर सिन्हा। क्लियर हो गया। एक बार पूरे देख लेंगे। भारतीय संविधान को बनाने का कार्य कौन सी कमेटी ने किया? प्रारूप कमेटी ने। कुल सदस्यों की संख्या सात है। अध्यक्ष कौन है? भीमराव अंबेडकर। अन्य सदस्य आपके छह आपके सामने, गोपाल स्वामी अयंगर, अल्लादी कृष्ण स्वामी अय्यर, मोहम्मद सादुल्ला, बी एल मित्र और आपका कौन है? K M Munshi, D P Khaitan. Clear हो गया। भारतीय संविधान को लिखा किसने था? प्रेम बिहारी नारायण ने। हिंदी संस्करण किसने लिखा? बसंत कृष्ण वैद ने। भारतीय संविधान को सजाने का कार्य किसने किया है? नंदलाल बोस ने। लेकिन प्रस्तावना को सजाने का कार्य किसने किया? राम मनोहर सिन्हा। क्लियर हो गया। तो इतने क्वेश्चन आपके। और भारतीय संविधान कितने दिन में? दो वर्ष क्या है आपका? दो वर्ष ग्यारह माह और अठारह दिन। दो वर्ष ग्यारह माह और अठारह दिन में आपका बनकर तैयार हो गया था। दो वर्ष ग्यारह माह अठारह दिन में बनकर आपका तैयार हो गया था। क्लियर हो गया। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जी। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट, केंद्र संघ शासित प्रदेशों के लिए अलग उच्च न्यायालय किस अनुच्छेद में दिया गया? तो जो आपके यूटी हैं, यूनियन टेरिटरी हैं, उसके लिए अलग उच्च न्यायालय किस अनुच्छेद में दिया गया है? 124 में दिया गया है, 241 में, 215 में, 216 में, बताएंगे सभी। तो भारत में जो आपका न्यायालय है, न्याय व्यवस्था है, न्याय व्यवस्था में आप याद रखेंगे एक तो आर्टिकल 124, एक कौन सा है, एक याद रखेंगे 214, एक कौन सा है, एक है 216 और एक कौन सा है, एक है 241। इसको याद रखेंगे।
124 अगर आपसे पूछ रहा है, सुप्रीम कोर्ट का गठन व संरचना किसमें है? सुप्रीम कोर्ट का गठन व संरचना, तो इसमें आपका कौन सा आर्टिकल है? 124। कौन सा है? 124। आपसे पूछा जाएगा जो आपका प्रत्येक राज्य के लिए एक हाई कोर्ट होगा, क्या है? प्रत्येक राज्य के लिए, प्रत्येक राज्य के लिए एक हाई कोर्ट होगा, प्रत्येक राज्य के लिए एक हाई कोर्ट होगा, एक हाई कोर्ट होगा। तो इसके लिए कौन सा आर्टिकल है? इसके लिए आर्टिकल 214। आपसे पूछा जाएगा हाई कोर्ट का गठन व संरचना, हाई कोर्ट का गठन व संरचना, इसके लिए कौन सा आर्टिकल है? हाई कोर्ट का गठन व संरचना, इसके लिए 216 कौन सा है? 216। और आपसे पूछा जाएगा क्या है जो आपके यूटी हैं, ठीक है, यूटी में हाई कोर्ट का गठन व संरचना, यूटी के लिए, या ऐसे कह सकते हैं यूटी के लिए हाई कोर्ट क्या है, यूटी के लिए क्या है आपका, यूटी या यूनियन टेरिटरी या केंद्र शासित प्रदेश के लिए क्या है, यूटी के लिए हाई कोर्ट, ठीक है, यूटी के लिए क्या है, हाई कोर्ट। तो यूटी के लिए हाई कोर्ट का गठन व संरचना, तो ये कौन सा आर्टिकल में दिया गया, ये दिया गया 241 में। कौन सा आर्टिकल है? 241। क्लियर हुआ गया? तो इसमें याद रखेंगे 124, 214, 216, 241। तो आप याद रखें अलग उच्च न्यायालय की व्यवस्था कौन सा आर्टिकल मिलती है, 241। और भारत में एकमात्र ऐसा यूटी कौन है आपका, दिल्ली। कौन है आपका? दिल्ली, जिसका अपना एक अलग हाई कोर्ट है। तो याद रखेंगे कौन है ऐसा आपका, दिल्ली। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, चोर मीनार का निर्माण किस शासक ने कराया था? चोर मीनार, फिरोज शाह तुगलक, अलाउद्दीन खिलजी, जलालुद्दीन खिलजी या बलबन। तो आपको बताना है चोर मीनार का निर्माण किस शासक ने कराया था। सभी बताएंगे चोर मीनार, चोर मीनार आपको बताना है किस शासक ने इसका निर्माण कराया था। जी चोर मीनार, चोर मीनार में आप याद रखेंगे कौन है, बी, ऑप्शन बी क्या है आपका, अलाउद्दीन खिलजी। चोर मीनार में कौन है, अलाउद्दीन खिलजी। तो चोर मीनार आप याद रखेंगे, चोर मीनार। तो आप तीन मीनार जरूर याद रखें, ठीक है। इसका आंसर क्या हो गया, अलाउद्दीन खिलजी। एक कौन सी मीनार है जी आपकी, चोर मीनार, ठीक है। चोर मीनार आपसे पूछ रहा है तो चोर मीनार आप याद रखेंगे कौन था इसका फाउंडर, किसने बनवाई थी, अलाउद्दीन खिलजी ने बनवाई थी। चोर मीनार किसने बनवाई, अलाउद्दीन खिलजी ने। उसके बाद आप याद रखेंगे जी एक कौन सी मीनार है, एक आपकी कुतुब मीनार। कौन सी मीनार है, कुतुब मीनार। कुतुब मीनार कहाँ पर आपके, दिल्ली में। ये किसने बनवाई थी, ये बनवाई थी कुतुबुद्दीन ऐबक ने। किसने बनवाई, कुतुबुद्दीन ऐबक ने इसकी नींव रखवाई थी। और पूरा किसने करवाया था, इल्तुतमिश ने। किसने करवाया था, इल्तुतमिश, कुतुबुद्दीन ऐबक। तो ये भी कहाँ पर आपका, दिल्ली में। चोर मीनार भी कहाँ पर है, दिल्ली।
एक आप याद रखें, चार मीनार, चार मीनार, चार मीनार आपका कहाँ पर है? चार मीनार आपका हैदराबाद में। और ये कुतुब शाही वंश के आपके शासक थे कुली कुतुब शाह। कौन आपका? कुली कुतुब शाह। तो कुली कुतुब शाह के द्वारा आपका चार मीनार का निर्माण कराया गया। चार मीनार कहाँ पर है? ये आपकी हैदराबाद में। कुतुब मीनार कहाँ पर आपका? दिल्ली में। चोर मीनार भी कहाँ पर आपका? दिल्ली में। तो इन सब के निर्माण करता चोर मीनार का कौन है? अलाउद्दीन खिलजी है। कुतुब मीनार का कुतुबुद्दीन ऐबक है। और चार मीनार का कौन है? कुली कुतुब शाह। क्लियर हो गया जी। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिंदू कॉलेज की स्थापना 1817 में किसने की थी? विवेकानंद, राजा राम मोहन राय, स्वामी दयानंद सरस्वती या रामकृष्ण परमहंस? बताएंगे इसमें हिंदू कॉलेज की स्थापना 1817 में किसने की थी? हिंदू कॉलेज, हिंदू कॉलेज का फाउंडर कौन है जी? ऑप्शन बी, ऑप्शन बी में क्या है? राजा राम मोहन राय। कौन है? राजा राम मोहन राय। तो राजा राम मोहन राय द्वारा स्थापित जो आपकी संस्था है उन्हें एक कोड के माध्यम से याद रखेंगे। कोड क्या है? कोड आप याद रखेंगे। क्या है कोड? आत्मा ही वेद है। क्या है कोड? आत्मा ही वेद है। और क्या है? ब्रह्मा क्या है? राम है। आत्मा ही वेद है, ब्रह्मा राम है। इस कोड के माध्यम से आपको याद हो जाएगा। आत्मा ही वेद है, ब्रह्मा राम है। तो इससे क्या बन जाएगा? आत्मा से क्या बन जाएगा जी? आत्मा से बन जाएगा आत्मीय सभा। क्या बन जाएगा? आत्मा से आत्मीय सभा। आत्मा से बन जाएगा आत्मीय सभा। ही से क्या बन जाएगा? ही से बन जाएगा हिंदू कॉलेज। क्या बन जाएगा? ही से, ही से बन जाएगा हिंदू कॉलेज। उसके बाद में आपसे पूछा जाएगा जी वेद से क्या बन जाएगा? वेद से बन जाएगा वेदांत कॉलेज। क्या बन जाएगा? वेद से बन जाएगा वेदांत कॉलेज। क्या बन जाएगा? वेद से वेदांत कॉलेज। ब्रह्मा से क्या बन जाएगा? ब्रह्मा से बन जाएगा ब्रह्म समाज। क्या बन जाएगा? ब्रह्मा से ब्रह्म समाज। और इन सब के फाउंडर कौन है? इन सब के फाउंडर कौन है जी? राजा राम मोहन राय। राम से क्या बन जाएगा? राजा राम मोहन राय। क्या बन जाएगा? राजा राम मोहन राय। क्लियर हो गया। अब इनके वर्ष आपको याद होने चाहिए। वर्ष क्या है? वर्ष ऐसे याद रख लेंगे। आत्मीय सभा अगर आपसे पूछ रहा है कब है? 1815। कब है? 1815। हिंदू कॉलेज इसके दो वर्ष बाद 1817। वेदांत कॉलेज कब है? 1825। और ब्रह्म समाज कब है? 1828। ये सब की स्थापना कहाँ पे की है? कोलकाता में। क्लियर हुआ। उसके बाद आप याद रखेंगे आपसे क्वेश्चन आता है, क्या है क्वेश्चन है? सती प्रथा का अंत। किस प्रथा का अंत है? सती प्रथा का अंत। तो सती प्रथा का जो अंत है अठारह सौ उनतीस में किसके सहयोग से किया गया? राजा राम मोहन राय के सहयोग से। किसने किया था? लॉर्ड विलियम बेंटिक। तो याद रखेंगे कि सती प्रथा के अंत कराने में किस भारतीय समाज सुधारक का योगदान है? तो कौन है? राजा राम मोहन राय। और एक क्वेश्चन ये भी आता है कि भारतीय पुनर्जागरण का पिता क्या है? भारतीय पुनर्जागरण का पिता। तो भारतीय पुनर्जागरण का पिता आपसे पूछ रहा है, पुनर्जागरण का पिता कौन है? तो इसे भी याद रखेंगे, भारतीय पुनर्जागरण का पिता कौन है? राजा राम मोहन राय। कौन है? राजा राम मोहन राय। क्लियर हो गया जी।
राजा राम मोहन राय। जी, आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्रीय औषधि अनुसंधान केंद्र कहाँ पर स्थित है? नई दिल्ली, मैसूर, लखनऊ, कानपुर। जी, बताएँगे केंद्रीय औषधि अनुसंधान केंद्र। ठीक है, केंद्रीय औषधि अनुसंधान केंद्र आपको बताना है कहाँ पर स्थित है। जी, ऑप्शन सी, ऑप्शन सी में क्या है आपका? ऑप्शन सी है लखनऊ। क्या है ऑप्शन सी? ऑप्शन सी है आपका लखनऊ। ऑप्शन सी क्या है? लखनऊ। आपको याद रखना है कृषि अनुसंधान केंद्र कहाँ पर है? कृषि, कृषि अनुसंधान केंद्र अगर आपसे पूछ रहा है कृषि अनुसंधान केंद्र कहाँ पर है, ये है आपका दिल्ली में। कृषि अनुसंधान केंद्र कहाँ पर? नई दिल्ली। आपसे पूछा जाएगा खाद्य अनुसंधान केंद्र क्या है? खाद्य अनुसंधान केंद्र, तो खाद्य अनुसंधान केंद्र आपसे पूछ रहा है, खाद्य अनुसंधान केंद्र ये कहाँ पर आपका? मैसूर में। आपसे पूछा जाएगा गन्ना अनुसंधान केंद्र कौन सा है? गन्ना अनुसंधान केंद्र और केंद्रीय औषधि अनुसंधान केंद्र ये कहाँ पर है? ये है आपके लखनऊ में। आपसे पूछा जाएगा एक कौन सा है? एक है आपका दाल अनुसंधान केंद्र। क्या है? दाल अनुसंधान केंद्र, इंडियन पल्स रिसर्च इंस्टीट्यूट बोलते हैं। तो दाल अनुसंधान केंद्र ये कहाँ पर आपका? कानपुर में। और आप याद रखेंगे चीनी अनुसंधान केंद्र कौन सा है? चीनी अनुसंधान केंद्र ये भी कहाँ पर आपका? कानपुर में। कहाँ पर है? कानपुर। दाल और चीनी इतने पतले होते हैं कान में डाले जा सकते हैं, तो याद रखेंगे क्या है? कानपुर। गन्ना अनुसंधान केंद्र कहाँ पर है आपका? लखनऊ। औषधि अनुसंधान केंद्र कहाँ पर है? लखनऊ। खाद्य अनुसंधान केंद्र कहाँ पर है? मैसूर। और कृषि अनुसंधान केंद्र पूछे तो कहाँ पर है? कृषि अनुसंधान केंद्र कहाँ पर आपका? नई दिल्ली। क्लियर हो गया? कृषि अनुसंधान केंद्र कहाँ पर है? नई दिल्ली। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, अमजद अली खान और अली अकबर खान किस वाद्य यंत्र से संबंधित है? सरोद, शहनाई, वायलिन या वीणा? अमजद अली खान और अली अकबर खान किस वाद्य यंत्र से संबंधित है? सरोद, शहनाई, वायलिन और वीणा। तो इसमें कौन सा आपका सही है? इसमें है आपका सरोद। क्या है इसमें आपका? इसका आंसर क्या होगा आपका? सरोद। किस वाद्य यंत्र से संबंधित? आपका सरोद वाद्य यंत्र से संबंधित है। क्लियर हो गया जी। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहत किस देश की मुद्रा है? बहत, तो बहत आपको बताना है, लेबनान है, ताइवान है, थाईलैंड है या ओमान है। जी, बहत किस देश की मुद्रा है बताएँगे, सभी कमेंट करके बताएँगे बहत किस देश की मुद्रा है। तो लेबनान आप पढ़ते हैं, लेबनान आप पढ़ेंगे, लेबनान, लेबनान की कैपिटल क्या है? लेबनान की कैपिटल क्या है? बेरूत, ठीक है। और मुद्रा क्या है? मुद्रा है इसकी पाउंड। क्या है मुद्रा? पाउंड। ताइवान की कैपिटल क्या है? ताइपे। क्या है आपका? ताइपे। मुद्रा क्या है? मुद्रा है इसकी डॉलर। क्या है मुद्रा इसकी? डॉलर। उसके बाद थाईलैंड की कैपिटल क्या है? थाईलैंड की कैपिटल क्या है जी? बैंकॉक। क्या है आपका? बैंकॉक। और मुद्रा क्या है? मुद्रा है इसकी बहत। क्या है मुद्रा? बहत। ओमान की क्या है? ओमान की क्या है आपका? मस्कट। क्या है ओमान की ओमान की कैपिटल क्या है? मस्कट। और मुद्रा अगर आपसे पूछ रहा है ओमान की क्या है? ओमान की मुद्रा क्या है आपकी? दिनार। क्या है ओमान की मुद्रा? दिनार। क्लियर हो गया। तो इसमें आप याद रखेंगे, वो इसमें याद रखेंगे आप कि जो थाईलैंड है, थाईलैंड का आपका जो कैपिटल आपसे पूछा है बहत किस देश की मुद्रा है, तो बहत याद रखेंगे, बहत किसकी है? थाईलैंड की। ओमान, ओमान में इसमें थोड़ा सा संशोधन करें, ओमान, ओमान की मुद्रा क्या है? रियाल। क्या है आपका? रियाल। क्लियर हो गया। एक बार पुनः देख रहे हैं, लेबनान, लेबनान कैपिटल क्या है? बेरूत। मुद्रा क्या है? पाउंड। ताइवान क्या है? ताइपे डॉलर। थाईलैंड क्या है? बैंकॉक आपका बहत। और ओमान क्या है? मस्कट और रियाल। क्लियर हो गया, ओमान की मस्कट और रियाल। जी आपसे पूछा जाता है इसी में, क्लियर हो गया। पटाखा किस देश की मुद्रा है? पटाखा क्या है? पटाखा। पटाखा अगर पूछ रहा है तो पटाखा आप याद रखेंगे, पटाखा किस देश की मुद्रा है? मकाऊ की। किसकी? आपके मकाऊ देश की मुद्रा क्या है? पटाखा। ठीक है। और आपसे पूछा जाता है बिर्र क्या है आपका? बिर्र, बिर्र किस देश की मुद्रा है? तो आप याद रखेंगे कौन सा देश है? इथोपिया। कौन सा देश है आपका? इथोपिया। इथोपिया कैपिटल क्या है? आदिस अबाबा। और मुद्रा क्या है? बिर्र। ठीक है, याद रखेंगे इन दोनों का, ये बहुत पूछी जाती हैं। पटाखा अगर आपसे पूछ रहा है पटाखा किस देश की मुद्रा है? मकाऊ देश की मुद्रा क्या है? पटाखा। जी आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, आगे बढ़ते हैं जी, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आगे जी। क्वेश्चन देखते हैं, गणतंत्र दिवस 2023 के मुख्य अतिथि किस देश के राष्ट्रपति या किस देश के प्रमुख को बनाया गया? ये 19 नंबर क्वेश्चन है आपका, 19 नंबर। ठीक है, तो आपको बताना है गणतंत्र दिवस 2023 के अतिथि किस देश के बनाए? इंडोनेशिया, मिस्र, लीबिया, जापान। इनमें से आपको बताना है। तो अभी आपने पढ़ा है, ये करंट का आपका क्वेश्चन है कि जो गणतंत्र दिवस 2023 है इसके मुख्य अतिथि कौन बनाए गए? तो मिस्र देश के राष्ट्रपति कौन है? इनका नाम है अब्दुल फतेह अल सीसी। क्या नाम है? अब्दुल फतेह अल सीसी। तो अब्दुल फतेह अल सीसी को वर्ष 2023 के गणतंत्र दिवस के रूप में मुख्य अतिथि के रूप में आपका घोषित किया गया। क्लियर हो गया कौन व्यक्ति है? अब्दुल फतेह अल सीसी। 2023 का जो गणतंत्र दिवस होगा उसके आपके मुख्य अतिथि। अगर आपसे पूछा जाए जो प्रथम हमारा 1950 में गणतंत्र दिवस हुआ था तो इसके मुख्य अतिथि कौन थे? बताएंगे सभी। तो इसके मुख्य अतिथि कौन थे? ये इंडोनेशिया देश के राष्ट्रपति थे। कौन सा देश है आपका? इंडोनेशिया। इंडोनेशिया देश के राष्ट्रपति कौन थे? डॉक्टर सुकर्णो। कौन थे आपके? डॉक्टर सुकर्णो। तो ये भारत में आपके गणतंत्र दिवस के प्रथम मुख्य अतिथि कौन थे? डॉक्टर सुकर्णो। तो इनका भी नाम याद रखेंगे, कौन से देश के थे? इंडोनेशिया देश के। और वर्ष 1950 में आपका पहला गणतंत्र दिवस बना था तो उसके मुख्य अतिथि आपके बने थे।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, लास्ट क्वेश्चन है आपका आज का, और लास्ट क्वेश्चन क्या है? स्टैचू ऑफ प्रॉस्पेरिटी हाल ही में कहाँ पर स्थापित की गई है? स्टैचू ऑफ प्रॉस्पेरिटी आपको बताना है कहाँ पर स्थापित की गई है। Gujarat, Karnataka, Rajasthan, Andhra Pradesh. Statue of prosperity, तो स्टैचू ऑफ प्रॉस्पेरिटी आप पढ़ते हैं, स्टैचू ऑफ प्रॉस्पेरिटी हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इसका उद्घाटन किया है। और ये किसकी मूर्ति है? ये आपका नाद प्रभु। कौन व्यक्ति है? नाद प्रभु कैंपे गौड़ा। नाद प्रभु कैंपे गौड़ा, जिन्हें बेंगलोर का संस्थापक माना जाता है, नाद प्रभु कैंपे गौड़ा। तो इनको आपका इनकी मूर्ति स्थापित की गई है और इस मूर्ति को नाम क्या है? स्टैचू ऑफ प्रॉस्पेरिटी। और कहाँ पे स्थापित की है? ये स्थापित की है बंगलुरु में। कहाँ पर? बंगलुरु। और बंगलुरु कहाँ पर आपका? कर्नाटक, क्योंकि कर्नाटक की कैपिटल क्या है? बंगलुरु। क्लियर हो गया। अन्य जो आपके स्टैचू हैं उनको भी आप याद रखेंगे। अगर आपसे पूछा जाता है स्टैचू ऑफ यूनिटी क्या है? स्टैचू ऑफ यूनिटी, तो स्टैचू ऑफ यूनिटी ये कहाँ पर है, किसकी है, याद रखेंगे। आपसे पूछा जाएगा स्टैचू ऑफ क्या है? स्टैचू ऑफ इक्वलिटी क्या है? Statue of equality, statue of क्या है? इक्वलिटी, स्टैचू ऑफ इक्वलिटी ये कहाँ पर है, किसकी मूर्ति है? आपसे पूछा जाएगा स्टैचू ऑफ नॉलेज क्या है? स्टैचू ऑफ नॉलेज ये कहाँ पर है, किसकी मूर्ति है? स्टैचू ऑफ पीस क्या है? Statue of peace, statue of peace कहाँ पर है, ये किसकी मूर्ति आपको बताना है, ठीक है। देखते हैं जरा statue of, statue of unity, तो आप सब जानते हैं किसकी मूर्ति है, ये है सरदार पटेल। किसकी मूर्ति है? सरदार पटेल की। और ये कहाँ पर है सब जानते हैं इसके बारे में, ये है आपका केवड़िया गुजरात में। कहाँ पर है? केवड़िया गुजरात में। और विश्व की सबसे ऊंची मूर्ति है और इसकी हाइट कितने? एक सौ बयासी मीटर। कितनी है हाइट? एक सौ बयासी मीटर। और इसके डिजाइन करता कौन थे? राम सुतार। आपसे पूछा जाएगा statue of equality, statue of equality किसकी मूर्ति है, तो इसे आप याद रखेंगे। ये किसकी मूर्ति? ये है संत रामानुजाचार्य। किसकी है जी? संत रामानुजाचार्य। किसकी है? संत रामानुजाचार्य। स्टैचू ऑफ इक्वलिटी आप याद रखेंगे, संत रामानुजाचार्य। और ये कहाँ पर है? ये है आपका हैदराबाद में। कहाँ पर स्थित है? ये है आपका हैदराबाद में। कहाँ पर स्थित है? हैदराबाद। स्टैचू ऑफ नॉलेज आपको पूछा जाएगा, ये किसकी है जी? स्टैचू ऑफ नॉलेज ये है भीमराव अंबेडकर। कहाँ पर है? भीमराव अंबेडकर की आपकी मूर्ति है। किसकी मूर्ति है? भीमराव अंबेडकर। भीमराव अंबेडकर की आपकी मूर्ति है। और ये कहाँ पर है? ये है आपका लातूर महाराष्ट्र में। कहाँ पर है? ये है लातूर। और लातूर कहाँ पड़ता है? महाराष्ट्र में आपका पड़ता है। स्टैचू ऑफ पीस, तो आप याद रखेंगे ये किसकी मूर्ति है? Statue of peace. Statue of peace आप याद रखेंगे, ये आपके किसकी है? ये है जैन आचार्य। कौन से जैन आचार्य? विजय वल्लभ। जैन आचार्य कौन है?
विजय वल्लभ, ये इनकी मूर्ति है। और ये कहाँ पर है? ये आपका पाली राजस्थान में। कहाँ पर है? ये आपका पाली राजस्थान में। कहाँ पर है आपका पाली राजस्थान में? क्लियर हो गया। कहाँ पर आपका पाली राजस्थान? क्लियर हो गया सभी का। तो इनको आप सबको याद रखेंगे, एक बार पुनः देख लेंगे। स्टैचू ऑफ प्रॉस्पेरिटी पूछे तो किसकी? आपका नाद प्रभु कैंपे गौड़ा, नाद प्रभु कैंपे गौड़ा की मूर्ति है। और कहाँ पर है? ये आपका बेंगलुरु कर्नाटक में। क्लियर हुआ। उसके बाद है स्टैचू ऑफ यूनिटी, ये सरदार पटेल की है, केवड़िया गुजरात में। स्टैचू ऑफ इक्वलिटी ये कहाँ पर? ये संत रामानुजाचार्य की है, कहाँ पर आपका? हैदराबाद में। स्टैचू ऑफ नॉलेज ये आपके भीमराव अंबेडकर की है, कहाँ पर? लातूर महाराष्ट्र में। और स्टैचू ऑफ पीस, ठीक है, स्टैचू ऑफ पीस जैन आचार्य विजय वल्लभ, और है कहाँ पर आपका? पाली राजस्थान में। कहाँ पर आपका? पाली राजस्थान में। क्लियर हो गया। कहाँ पर आपका? पाली राजस्थान में। क्लियर हो गया सभी का। कहाँ पर आपका? पाली राजस्थान में। क्लियर हो गया सभी का। तो ये आज का मॉक टेस्ट था, और कैसा आपको लगा आज का मॉक टेस्ट? तो अगर आपको अच्छा लगा होगा तो लाइक करें, शेयर करें और हमारा साथ दें, और आगे जो भी आपके मॉक टेस्ट होंगे उसमें भी आपको बेहतर प्रश्न दिए जाएंगे। इसी के साथ मैं आपसे विदाई लेता हूं। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।